कोरोना के खिलाप लड़ाई में जन्नता कर्फियू से लेकर आज तक हम सभी भारतवास्यों ने बहुत लंबा सफर ताई किया है। समय के साथ आर्थिक गतिविद्यों में भी दीरे धीरे तेजी नजर आ रही है। हम में से अधिकाउस लोग अपनी जिम्मेदारियों को निभाने के लिए फिर से जीवन को गति देने के लिए रोज गरों से बाहर निकल रहे हैं। तिहारों के इस मौसम में बाजारों में भी रोनक धीरे धीरे लोट रही है। लेकिन हमें ये भूलना नहीं है कि लोग डाउन भले चला गया हो। वाइरस नहीं गया है। बीते साथ आठ महिनों में प्रतेग भारतिय के प्रयास से भारत आज जिस संबली हुई स्थिति में हैं। हमें उसे बिगडने नहीं देना है और अधिक सुधार करना है। आज देश में रिकवरी रेट अच्छी है। फेटालिटी रेट कम है। भारत में जहां प्रती दस लाग जन संख्या पर करीब साड़े पाँच हजार लोगों को कोरोना हुआ है। वहीं अमेरिका और ब्राजिल जैसे देशों में ये आखड़ा 25 हजार के करीब है। भारत में प्रती दस लाग लोगों में मृत्युदर 83 है। जबकी अमेरिका, ब्राजिल, स्प्रेन, ब्रिटेन जैसे अनेक देशों में ये आखड़ा 600 के पार है। दुनिया के साधन संपन देशों की तुलना में भारत अपने जादा से जादा नागरिकों का जीवन बचाने में सफल हो रहा है। आज हमारे देश में कोरोना मरीजों के लिए 90 लाग से जादा बेट्स की सुविधा उपलब्द है। 12,000 कॉरंटाइन सेंटर्स है। कोरोना टेस्टिंग की करीब 2,000 लेप्स काम कर रही है। देश में टेस्ट की संख्या जल्द ही 10 करोड के आंकडे को पार कर जाएगी। कोवीड महामारी के खिलाप लड़ाई में टेस्ट की बड़ती संख्या हमारी एक बड़ी ताकत रही है। सेवा पर्मो धर्म के मंत्र पे चलते हुए हमारे डॉक्टर, हमारे नर्सीज, हमारे हेल्थ वर्कर्स, हमारे सुरक्षा कर्मी और भी सेवा के भाव से काम करने वाले लोग इतनी बड़ी आबादी की निश्वार्त सेवा कर रहे हैं। इन सभी प्रयासों के बीच ये समय लापरवा होने का नहीं है। ये समय ये मान लेने का नहीं है कि कोरोना चला गया या फिर अब कोरोना से कोई खत्रा नहीं है। हाल के दिनों में हम सबने बहुत सी तस्वीरे वीडियो देखे हैं जिन में साफ दिखता है कि कई लोगों ने अब सावधानी बरतना या तो बंद कर दिया है या बहुत डिला ही ले आये हैं। ये बिलकुल ठीक नहीं है। अगर आप लापरवाई बरत रहे हैं बीना मास के बाहर निकल रहे हैं तो आप अपने आपको अपने परिवार को अपने परिवार के बच्चों को बुजुर्गों को उतने ही बड़े संकट में डाल रहे हैं। आप ध्यान रखिए आज अमेरिका हो या फिर यूरोप के दूसरे देश इन देशों में कोरोना के मामले कम हो रहे थे। लेकिन अचानक से फिर से बढ़ने लगे हैं और चिंता जनक वृद्धी हो रही हैं। उर्ल इसली डंएंबी संको